Friends, पहले हमें स्केल की हेल्प से वन सेंटीमीटर साइड का एक स्क्वायर ड्रॉ करना है। देखिए कुछ इस तरह। इसे ड्रॉ करने के बाद हम इससे हाफ़ सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। फिर इससे हम थोड़ा सा लंबा लाइन टू सेंटीमीटर का फिर स्पेस छोड़कर फिर टू सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब हम इससे भी हाफ़ सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक और वन सेंटीमीटर साइड का स्क्वायर बना देंगे। ये हमने ड्रॉ कर लिया। अब मैं जैसा बना रहा हूँ फ्रेंड्स, आप मुझे फॉलो करते जाइए। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आपने बनाना अभी तक स्टार्ट नहीं किया तो मेरे साथ इसे कर दीजिए, मैं आपको ईजी वे में बना के दिखा रहा हूँ। हमें सेम यहाँ पे बना के कंप्लीट करना है। अब मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह अब हम इसमें रेक्टेंगुलर कॉइल ड्रॉ करेंगे। इसे हम ऊपर से ज्वाइन कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह। फ्रेंड्स, मैंने ऐसे ही कई इंपॉर्टेंट diagram बनाए हुए हैं, उनका लिंक आपको राइट साइड में ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, आप वहाँ पे प्रेस करके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे थ्री या थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तक का लाइन ड्रॉ करेंगे और दूसरी साइड फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का ही हम ड्रॉ करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह हमने ड्रॉ किया है। अब हम इसमें ड्रॉ करेंगे कार्बन ब्रशेज और इससे ज्वाइन करेंगे हम रोटेटर कुछ इस तरह का। हम अभी चाहे जिंदे मेजर का इसे बना सकते हैं, बाद में हम इसे लंबा या छोटा कर देंगे। अभी मैं इसे यहाँ से बना के कंप्लीट कर देता हूँ। यहाँ पे भी हम कार्बन ब्रश बनाएंगे और ये हम बनाएंगे अब यहाँ पर कम्यूटेटर कुछ इस तरह। फ्रेंड्स, मैंने और भी क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए diagram बनाए हुए हैं। उन वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे भी कम्यूटेटर बनाएंगे और कुछ इस तरह के रिंग्स ड्रॉ करेंगे। आप देख सकते हैं कम्यूटेटर से हमने रिंग्स को आगे की ओर निकाला है और यहाँ पे कार्बन ब्रश से। अब जितना एक्स्ट्रा था उसे हम इरेज कर देंगे।
देख सकते हैं इसे मैंने डार्कली ड्रॉ कर लिया। अब हम स्केल की हेल्प से वायर्स को कनेक्ट करेंगे गैल्वेनोमीटर पे। तो गाइस आप देख सकते हैं मैं इसे कितना इजीली बना पा रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि आप मेरी तरह से एग्जाम में इजीली बना पाएँ तो आप इसे three to four time practice कीजिए तो आप मेरी तरह इसे इजीली बना पाएंगे। देखिए कुछ इस तरह मैंने बनाया है। अब यहाँ पे हम बीच में स्पेस हम छोड़ देंगे, या हम बिना छोड़े भी इसे सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। जैसे ये मैंने स्पेस कंप्लीट कर दिया। अब यहाँ पे 1.5 या 1.2 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। फिर उसके बाद कुछ ऐसा हम लोग मीटर बना दें, गैल्वेनोमीटर। इसकी मार्किंग हम कुछ इस तरह स्मॉल यूनिट से कर देंगे। अब हम नीचे जी लिख देंगे जो कि रिप्रेजेंट करेगा गैल्वेनोमीटर को। तो फ्रेंड्स इसे बनाने के बाद ये हमारा लेबल diagram हो गया कंप्लीट। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ढेर सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए हमारे youtube channel को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इसे ईजी वे में बना सकें।